हेलो, नमस्का दोस्तों कैसी हैं और सभी और कैसी चार रही है आप लोगों की जाए और आज एक टेस्ट करेंगे सुपर पास टेस्ट है जिसमें आपको 15-16 मिनिट का टाइम मिलेगा और इस तोरण आपो टोप 100 क्यूसंस की आंसर देने राजस्तान की कलास आयते थी यह सारी वो क्यूसंस जो आपके एक्जाम में सब्से जादा बार रेपीट हुए हैं तो जो भी आपका स्कोर रही जितने भी आप सही कर सकते हैं 100 में से कॉमेंट करके बता देना कि कितने क्यूसंस हैं वो आप लोगों ने सही किये हैं इसकी पीडिय पर अगर आपको लेना हो बाद में रियूजन करने के लिए तो टेलीगराम पर मिलेगी यह नाम सच कर लेना प्रैला सारण से के नाम से तो कर दिजिए फर अपड़ी पाद लाइक से और फिर अपना स्कोर बता देना लास्ट में पहला है कि राजस्तान में उंधरीय पंत्थ हो किनमे पसले थे उंधरीय पंत्थ का समंद्य हो घील जनryजाती से है तो राइतांसर आपका एक नमर है दूसरा है किन में से कौन से सूपी संथ हैं जो उदार और सही स्नूदस्टी कौन की बज़े से महभूब ए इलाही कहलाए थे तो महभूब ए इलाही कहा जाता है निजामूदी ओलिया जी को एक आपका सही और एक सासक और संथ पीपा किस अस्तान से सम्मधिते हैं संथ पीपा जी जीने हमें दरजी समुधाय के अरादे देव मानते हैं और ये गागरोन से समधिते गागरोन जालाबाड जहां पर इनकी चतरी भी बनी हुई है और इनकी गुपा है वो टोडा टौंक मेहर मंगी रह समधड़ी बाड़मीर में है अलकिया संपताय के परवत कोन माने जाते हैं अलकिया संपताय मुखे पीड़ बीका नीर में और लालगीरी जी ने चलाया था जिनका जर्म चुरू जिल्ले से है उसी आपका सही और परसित बनेश्वर धाम का पर है जिसे वागड का कुम कहते हैं और मेला बता है माग पूर्णी माँ को तो वो भी आपको याद रखना है अगला है कि विश्णोईयों के धर्म संस्तापकोन है विश्णोई यानि विश्णोई संपरदैश में 29 नियमों का पारण किया जाता है और इन्हें परियावन वेगयनिक भी कहते हैं गुंगा गैला भी कहा जाता है राजस्तान के वो कौन सी संत्य है जो राजस्तान को छोड़कर बना रहा चले गए थे और वहाँ पर रामाना जी किसी से बन गए थे तो दन्ना जी थे भी आपका सही अगला है कि स्वागन स्तिरियों का सबसे मेहत्वन त्योहार होता है गंगोर और गंगोर की सितिती को आता है चेतर सुकला तिर्ट्या को गंगोर आती है और चेतर सुकला पंचम जो है इसमें गुलाबी गंगोर मनाते है वाकि राजस्ताने पसले किस त्युहार में महीला हैं जो है वो एक्तित तोकर को मार के गर जाती है चिदर किये वे यानि चिदर वाला मटका जिसमें दीपक अखर गरगीत गाती वी आती है यहां पर आप स्तिरिया तो नहीं कह सकती है ए भी वहाईत बालीकाई जो होती है उनके लिए त्युहार है जिसमें कहते है गुड़ला का त्युहार और गुड़ला का त्युहार राजस्तान में मारवाड का ज़्यादा परसिद है इसी टेम पर सीतलास्टमी आती है बासुड़ा का तुहारी भी आता है रादस्तान में चेतर कश्णा अस्टमी को नेश्ट है कि गुलाबी गंगूर कम मनाई जाती है और कहाँ पर मनाई जाती है तो गुलाबी गंगूर है नाथ दुवारा की परसिद है और चेतर शुकला पंचिमी को और गंगोर आती है त्रित्या को हरताली का तीज की दिन है वो किस बगवान की पूझा करते हैं तो गोरी संकर की पूझा की जाती है और हनुमान जेन्ती के उसर पर एक मेला बरता है मेंदी पूर बाला जी का मेला कहां पर बढ़ता है जहां पर बाला जी की बालों की पूजा होती है दोसा में बढ़ता है और अगला है कि बोरा समाच का उर्ष राजस्तान में कहां पर बढ़ता है गलिया कोट में बढ़ता है सी आपका सही करास्तान के किस मेले को लखी मेला कहा जाता है लखी मेले की रुख में जाना जाता है लखी मेला कहते है केला देवी की मेले को जो की बढ़ता है क्रोली जिल्ले में यहां पर लांगूरिय गीत होता है लांगूरिय नर्थे होता है इस टाइम पर और यह मेला वर्ष में दो बार बढ़ता है कब नौरात्रा के टाइम पर बढ़ता है अगर आया कि अजमेर में परती वर्ष उर्ष का मेला किस समय बढ़ता है आजमेर में बढ़ता है पहली रजब से लेकर 6 रजब तक बढ़ता है जहां पर सबसे बढ़ा उस जो है और आजमेर के बाद में दूसरा सबसे बढ़ा उस जो है वो राजस्तान के नागोर में बढ़ता है किस परता किनुसार पतनी अपने पती को छोड़ कर किसी अन्य पूरूस के साथ रह सकती है तो नाता परता के कोडिंग ऐसा होता है और नेक्स है कि राजपूत योधाओं के द्वारा पराज्य की स्तिती में स्तुरू पर टूर पढ़ कर स्विम ही सहीद हो जाना क्या कहलाता है यानि ऐसी स्तिती में जब उने लगी कि पराज्य होने वाली है तो दोनों हाथों में तलवार लेकर केसरिया धान करके केसरिया करते है और जब केसरिया और जो और दोनों जब होता है तब कहलाता है साका आप तो राजस्थान का पहला सा का काम परवा था एक लाए कि पती की मर्त्यू कहीं अन्यत्र हो जाने पर उसका दास अंस्कार करें जाने पर उनकी विद्वा के चिता रोहन को क्या कहा जाता है कहीं और मर्त्यू जब हो जाती है उसे कहते हैं अनुम्बरन यानि यह सत्वी पर्था जो है उसी कही एक रूप है उसी का उपनाम कहा दीजिये अनुम्बरन कहलाता है एक आपका सही विवाह के वे को यानि खर्चे को बचाने के उदेशे से वदू को वर के घर छोड़ देने के पता क्या कहलाती है यानि खर्चा बचाने के लिए लड़की को लड़के वाले के घर पे छोड़ देते हैं और ये पर्था जो है मेलबो विवाह कहलाता है ये एक आपका सही। गराशिया जनजाती में पर्चलित किस विवाह के अंतरगत। ब्रामन की अनुपस्तिती में नामातर के फेरे लेकर विवाह किया जाता है। ब्रामर ना हो तो भी चलेगा नामातर के फेरे होते हैं और ये विवाद जो होता है पहरावना विवाद कहलाता है और आदिवासी लोगों में परचेते लिल्ला मूरिया संसकार का समन किसे है लिल्ला मूरिया संसकार विवाद से समन दीता है सी आपका सही और 16 संसकारों में से पहला संसकार टोटल 16 संसकार होते हैं पहला होता है गर्बाधान संसकार ठीक है गर्बाधान संसकार तो राइट आंसर आपका एक नमर सही आंसर है और मांगली का उसमों पर गोबर आदी से आंगन लेपने की किरिया क्या कहलाती है जिसे आप रियान कह सकते है पुर्णाई कहलाता है बी आपका राइट आंसर और माने के लाल वर्मा आदीम जाती सोध संस्तान कहां पे बनी हुई है उद्धेपुर में है और राजस्तान की वह कौन सी जाती है जो मकान के दरवाजे बंद नहीं करती मकान के दरवाजे बंद नहीं करती कंजर जन जाती आती है और तोराबाटी, काठडी, राजाबाटी बोलियों का समन्द किसे ये सारी डुंडाडी की उपबोलियों के नाम है तो सी अपका सही बागडी बोली कहां पर बोली जाती है तो वागड़ चेतर में वागड़ चेतर कहते है डुमरपुर बाश्वडा के देखो वागड़ चेतर कहा जाता है यहां पर वागड़ी बोली बोली जाती है और वागड़ी बोली को ही कहा जाता है भिली बोली आप कॉमेंट करके बता से मेवाती बोली मेवात चेतर यानि अलवर बर्थपुर वाले एरिया में बोली जाती है और डुमरपुर में बोले जाने वाली बोली कौन सी है डुमरपुर में वागडी बोली बोलते हैं भी आपका सही तोरावाटी क्या है तोरावाटी डुंडाडी बोली का नाम भी है और शिकर में एक नदी बैती है कांतली नदी खंडेला की पाड़ियों से निकलती उसका परवाट चेतर भी तोरावाटी कहलाता है तो दोनों याद रखे और खेडारी बोली जो है वो किसे छेतर में बोली जाती है तो टॉंक और भीलवाड़ा में यानि सापुरासित जहाजपुर वाला जो एरिया इस वो बाग में बोली जाती है भी आपका सकी निमलिक संतों मैंसे किस ने अपने लेखन में मेवाती बोली का प्रियोग नहीं किया मेवाती बोली मेवात चितर अलोर बर्थपुर में लागासी ने किया, चंडासी ने किया, सहजो बाई जी ने भी किया है सुंदर्दास जी ने नहीं किया, सुंदर्दास जी ने डुंडाड़ी बोली का प्रियो किया है दादु दियाल जी और उनके सिसों ने डिंगल और पिंगल क्या है? डिंगल और पिंगल राजस्तानी बासा की दो सेलिया है दिंगल है ये पसमी राजस्तान का साहिते रूप है और पिंगल जो है ये पुर्वी राजस्तान का साहिते रूप आता है अगले कि राजस्तान के निमलिक्त मैंसे किस सहर में होले के दुरां रम्मत का आयोजन किया जाता है रम्मत परसीद है बीका निर्की आँ बताओ रम्मत शुरू करने से पहले किस लोग देउता के बज़न गाये जाते हैं रावन हता क्या है रावन हता एक वादे इंतर का नाम है किस परकार का तत्वादे इंतर है यानि जिनमें तार लगे होते हैं चारवेंत तो राथस्तान की परचलित एक लोगाई शिली है और ये कहां की परचलित है नवाबों की नगरी की रादस्तान का लखनव यानि टोंक की इनमें से कौन सा तत्वादे नहीं है जिनमें तार नहीं लगे होते हैं जंतर भी है कामाईचा भी अलगोजा जो है ये नहीं है सुसीर वादे जंतर है ये और अगला की पटेलिया बिच्या लालर ये परमुक लोगीतों के नाम है इसके लोगीत है आदी वासियों के लोगीतों के नाम है जाता है ये भी आजाता है कि पटेलिया बिच्या क्या है त जिसका एक परसिद गीत है राजे गीत रास्तान का केसरिया बालमाउनी पतारों मारदे सबसे ज़दा बार इनों नहीं गाया है और मायंड का निशेली जो है ये जसल मेर की और बी का नेर की परसिद है अगर एक एक मैसे कौन सा जोड़ा गलत है तत्वादे है एक तारा जो है तत्वादे है तो सही बात है अवनद है ये मरिगद जो है वो अवनद वादे यनता है लेजी मैस सुसीर वादे यनतर है ये गलत है गन्य खर्ताल ये सही है तीन मर जोड़ा गलत है और जल्ला गीत जो है मैलाओं की दोरा कब गया जाता है ठीक है जल्ला गीत गाते हैं जब बरात का डेरा देखने के ले जाते है वरकी बरात का डेरा देखने जाने पर जल्ला गीत गया जाता है गोगा मेडी पसु मिला कहां पर बरता है गोगा नोमी को गोगा मेडी पसो मिला बड़ता है नुमानगर जिले में जहांपर हरियानवी निसल का क्रेव इकरे जादा होता है चंदरबागा मेला निमलक मेंसे किस जिले में है चंदरबागा मेला बड़ता है जहलावाड जिले में जापर मालवी निसल का क्रेव इखरे जादा होता है चंदरबागा नदीवी है इन मेंसे कौन सा जोड़ा गलत है ग्रिसम मौसो माउंट आबू में ठीक है चंदरबागा मेला जालावाड में ठीक है हाती मौसो जैपूर में ठीक है उंट मौस्तो जसल मेर में नहीं है, ये कहाँ पर बढ़ता है, बीका नेर में बढ़ता है, तो राय टांसरब का D है, नेमलक मैसे राज्ताम का कौर सा जिला कानन मेले से सम्मंदित है, कानन मेला है बाड़े मेर जिले में सियाप का सही, और केला देवी का मेला का बढ़ता है, मैंने बताया था करोली में और नवरात्रों के टाम पर बढ़ता है यानि चेतर सुकलपक्स में तो रायटांसाब भी है अस्विन मा में भी और गाउं मुकाम में जांबेशवर जी का मिला वर्स में कितनी बार बढ़ता है जांबीश वर जांबूजी मुकाम तालवा जांपर उनकी मुके पीट बनी हुई है इस साल में दो बार मिला बरता है और मरू उत्सो जो है वो राजस्तान में कहां पर मनाया जाता है जसलमीर में अगला है कि नागोर मिला मुक्यत है कि इसकी नागोर की जादातर मेले पसु मिले हैं तो सरवादी पसु मिले कहां पर बढ़ते हैं नागोर में हैं अगले किस सासन काल में कोटा में दसेरे मिला लगना शुरुआ था एक तो यह कि दसेरे मिला राजस्तान में का अंक परशिदे कोटा का किस के सासन काल मादोसी के टाइम पर इसकी सरवात हुई थी राम सनी संपरदे अपना फूरडोल उच्छो किस तान पर बनाता है तो घाने राउ में है एक आपका सही है नेक्स्ट है कि इनमें से प्रेटरन स्थल और जीला का जोड़ा है गलत की पैचान करनी है विरात्रा मात्ता का मेला बरता है बाड़ मेर में तो ठीक है बांकर माता गड़ मंदी जोदपुर ये गलत है खाम खांके तीन दरवाजिय जो मेरे ठीक है गुड़ा तीत का सुरिय मंदीर कोटा में ये भी ठीक है तो बी हो जाएगा आपका गलत बाला किला राजस्तान में कहां पर है बाला किला अलवर में अगला क्यूसर आपका, कि विश्वय का सबसे बड़ा चांदी का पातर कहां पे रखावा है, विश्वय का सबसे बड़ा चांदी का पातर कहां पे सीटी पलेस में है, और सीटी पलेस राज्तान में जैपूर में भी है, उदेपूर में भी है, तो जैपूर वाले सीटी पले और राजस्तान का अमरनाथ किसे कहा जाता है अमरनाथ कहते हैं परसुरा महादेवस्तल जो की साधड़ी में है साधड़ी कहां पर है कॉमेंट करके आप लोग जुरू बता देना और बंसी वाले का मंदिर राजस्तान के किस जिल्ले में आता है तो नागोर में दातुनगरी में और थली है वो की छेतर की बोली है मारवाडी क्यूप बोली है जो की बिकानेर जसनमीर वाले छेतर में बोली जाती है और जेपुर टकसाल की स्थापना किसके टाइम पर हुई थी तो स्वाई जैसी सेकेंड के टाइम पर नेक्स्ट है कि सरसवती कंठा बर्ण गरंद की रेचेता कोने सरसवती कंठा बर्ण जो है ये परमार राजा भोज तो राइट आंसरा का बी है जसलमेर राजे में सबसे पहले सवतंतर टकसाल की स्थाफ़ना किसके सासे नकाल में की गई थी जसलमेर में समसे पहिले हूए थी सबल सीके टाइम पर और डबु पैसा है रास्तान में कहां पर चलता था डबु चलता था जोदपूर रियासत में नेच्च की दूसरा संकराचारिय किसे का जाता है तो संतर अजब जी को कहते हैं गागरों का किला किसे दिया था? गागरों का किला दिया था? परत्वी, राठोड, पीथल, जिने कहते हैं बीकानियर के हैं. यही पर उन्होंने गरंध रिखा था? वेलिकरसन लुकमनीरी. अगर एकि संगमर की मूर्तियों का निमान कहां पर किया जाता है तो जैपूर की मूर्तियां ज़्यादा परसीड है और वैसे संगमर परसीड है मकराना का रास्तान में निरियात सेंवर्दन के लिए महत्पुन संस्ता कौन सी है निरियात, सेमवजन की सबसे मैथपुन संस्ताती राजशी को यानि राइट आंसर आपका दी हो जाएगा सही आंसर। और next क्यूस्तन आपका कि मारवार राज़े के राजवी होते थे। तो मारवार राज़े के जो राजवी होते थे, वो कौन होते थे? ये साही परिवार के सदस्य होते थे नेक्स्ट है कि रियास्ती संस्तान में लाटा सबत प्रियुक्त होता था लाटा क्या है लाटा सबत यूज क्या जाता था खलियानों के लिए थे का लाटा कुंता यानि पसल पे लिए जाने वाले करके नाम थे लाग थे जैपूर राजे में परतम सासक जीनों ने शीकों पर अपना नाम लिखवाया था और सबसे पहले नाम लिखवाया था सुवाई रामसी सेकेंड जो ठारा सुच्छा उनकी करांटी के टाइम पर भी थे पक्खाल क्या होता है राजसान पक्खाल कीसे कहते हैं तो रेगिस्तान शेतर में पानी लाने के लिए प्रियुक्त एक मस्क होता है जिसे पक्खा लका जाता है बियाब का सही और सुलो सुत्र का सम्मध है उकी से सुलो सुत्र जो है ज्यामीती से सम्मधित है बियाब का सही कानर्दे परबंद का समंद क्वा, कानर्दे परबंद एक गरंथ है जो कि पदनामजी ने लिखा था, जालोर से समंदी था जालोर का 1311 किसाके की जानकार इसी सी मिलती है आदिवरा सीका किस ने चलाया था आदिवरा सीका किस के द्वारा चलाया गया था गुज़ परतिहार सास्कों की दोरा और मिहीर भोज भोज बोज बर्थम आपको याद होंगे जिनकी उपादी भी आदी वरा रही है चुहान अरेसों में किस रानी ने अपने सेके जलाए थे तो सोमल देवी ने जलाए थे सेके जो की अजे राज की पतनी थी और अगला है कि कस्रेलम नाम किसका है कस्रेलम नाम जो है ये है मौलाना, अब्दुलकलामाजाद, अर्बी, फार्शी, सोद, संस्तान जो की कहां पर है, टौंक जिले का है और जेपुर्ग में निकत नीदियों के सग्रे में सरवादिक और सबसे कम से के है वो किसकी उफलवद है सरवादिक है वो परताब सी के है और कम है वो स्वाइमान सी के है यानि बी आपका सही और अगला है कि इसराना पाड़ियां राजस्तान में कहां पर है तो ये जालोर वाले जिले में है अगला है कि अविका सास्तर और अविकालीन नाम किसके है अभीका सास्तर अभीकालीन जो है ये भेड की दूर नसलों के नाम है और नेक्स्ट है कि जालोर्ग जिले की सबसे उन्ची परवचोटी कौन सी है तो सबसे उन्ची है जसंदपुरा की पाडियां एक आपका सही अगला है कि भीलों की हिरकूलिया देव कौन है बीलों के एकोलिया देव जो है वो कृषी देवता की रूप में जाने जाते हैं बी आपका सही और जालोर का कसमीर किसे कहा जाता है बढगाओं रानी वाडा को कहते हैं और लाएक कि किस जिले का छितर पतर परशीद है छितर पतर जोधपुर का परशीद है छितर बहुन और अनुवर तांदोलन किस ने चलाया था अनुवर तांदोलन चलाया था आचारी अश्री तोसी जी ने 1949 में तुराई डान्सराब का हो जाएगा एक नमराब का सही है और बुंदी के राजकवी सुर्यमल मिशन की कृती वस भासकर को पूरा किस ने किया था वस भासकर को आखेट स्थाल है, शिकार करने का जगए जो है और राज्ये में मोती का उत्पादन मुक्यतर कहां पर होता है मोती का उत्पादन होता है बांशवडा जेले में बिया का सही नेक्स्त है कि टोंका मुबारक महल में एद उल्जुहा पर किस पसु की बली दी जाए मुबार्क मेल में उंट की बली दे जाने का था मुबार्क मेल एक जेपुर में भी है जो कि मेहमान वाजी के लिए परसीड है जेज की पहली हवाई चाहाँ चीतर व्याख्या करने प्रियोग शाला स्टेट रिमोट सेशिंग एप्लिकेसर सेंटर जो है उसकी एस्ता अपना किसके दुआरा के कांपर कीगी है तो जोत्पुर में भी आपका सही और गासा क्या था गासा जो है वो विशेश परकार का एक लेप होता था जो कि केसों के अगर बाग बागलो के अगर बाग को पटियों को खड़ा करने के लिए यानि कड़ा करने के लिए यूज मिलिया जाता था तो सबसे है पानी की कमी राजस्तान में और गुडगाउन नहर प्रियोजना राज्य के किसे जिले से समंदित है बर्धपुर जिले से है और अजिमेर जिले में खारी नदीप निमित यानि रावली टोडगड ब्यारन जिले की सबसे बड़ी सिंचाई पर योजना बतानी है तो सबसे है नाराणि सागर और अगल है कि वानिकी से समंदित अमरिता देवी पुर्शकार किस वरस्चुरू वा था गुनी सो चोरानमे से और रोहिडा का वानस्पतिक नाम क्या होता है वो होता है टिको मेला अडूलेटा और क्यूस्तर नमर सो गुलाबी कलंदर का मकबरा कहां पे है जोदपुर में बनावा है तो इन सो में से आपका स्कोर कितना सही किया है कॉमेंट करके बता देना पीडिये पेलिग्राम पर मिलेगी ये लिंक है सर्च के लेना और ये इंस्टाग्राम पर भी आप मेसेज कर सकते हैं रात को डैली आट बजए हम लाइव करते हैं लेकिन अभी तो फिलागा